Now good morning students, हमने देखा कि किस तरह से जो रेप्लिका मैनेजमेंट होते हैं वो किस तरीके से आपके डेटा को रेप्लिकेट करता है। तो अब एक पॉइंट आता है इसमें, that is called the update propagation, कि किस तरह से जो हमारा पास जो अपडेशन हुआ है किसका, डेटा का, तो थ्रू द रेप्लिकेशन वो किस तरह से अपडेट होता है। तो यही पॉइंट है कि update propagation in a distributed database is a probabilitic, problematic नहीं, ठीक है, एक प्रॉब्लमेटिक है, ठीक है, because of the fact that there may be more than one copy of a piece of data because of replications. Replications के थ्रू एक ही डेटा की बहुत सारी कॉपी हो जाती है, ठीक है, और इस तरह से जो डेटा होता है वो may be split up, break होता है बिकॉज ऑफ पार्टीशनिंग। पार्टीशनिंग करने का क्या मतलब हो गया कि जब डेटा, अ, एक बंच में हो जाता तो वो टूट के सभी जगह, अ, अटैच होता, कुछ यहाँ कुछ वहाँ एंड एवरीवेयर, ठीक है। तो इस तरह से जो भी अपडेट्स होता है डेटा फॉर्म में लिखा हुआ है, any updates to data performed by any user must be propagated to all copies throughout the database. इस तरह से जो यूज होता है जो स्नैपशॉट्स का या लोकल स्टेट का या जो हमारे सारे डेटा का जो रेप्लिकेशन होता है उसको स्नैपशॉट रेप्लिकेशन बोलते हैं, is one technical for the implementing this, ठीक है। तो जो स्नैपशॉट्स, अ, रेप्लिकेशन है वो इसी को इम्प्लीमेंट करने के लिए होता है, ठीक है। अब आते हैं इसके सेकंड पॉइंट पे। तो द बेसिक प्रॉब्लम क्या होगा डेटा रेप्लिकेशन का, is the update to any given logical object must be propagated to all stored copies of that object, ठीक है। तो इस तरह के जो, अ, डेटा रेप्लिकेशंस होते हैं वो सारे डेटा को आपको, अ, रेप्लिकेट करने की, अ, देते हैं, ठीक है, अ, यूज़ करते हैं। अगर आपका उस समय नेटवर्क फेलियर हो गया या साइट फेलियर हो गया, देन, अ, वही जो हमारा रेप्लिकेशन ही होता है उसी के थ्रू जो हमारा डेटा इधर उधर रहता है वही यूज़ करके हम उसको अपडेट करते हैं, ठीक है। तो हमारे पास स्ट्रैटेजी क्या हो गया जो डेटा को प्रोपगेट करने के लिए, व्हाट इज़ द स्ट्रैटेजी। तो जाहिर सी बात है जो इमीडिएटली जो सारे कॉपीज़ जो हुए हैं, जो हमारा अनएक्सेप्टेबल कॉपीज़ है, because it impli-, it implicit that the update and therefore the transaction will fail if any one of those copy unavailable. और उसमें से अगर कोई एक कॉपी भी अगर अनअवेलेबल हो गया, मतलब सपोज करो कि, ए, पांच तरीके का मेमोरी है, 1 2 3 4 5, उसमें से हमने अपडेट किया, तो अपडेट करने का सपोज करो वो हो गया 6 7 8 9 और 10, मैंने इसको प्रोपगेट किया, मतलब ये सारे स-, अ, मेमोरी को एक से ज़्यादा जगहों पे स्टोर किया। सपोज करो कुछ स्टोर हुआ और कुछ स्टोर नहीं हुआ, 8 नंबर वाला स्टोर कहीं पे नहीं हो रहा, तो जहाँ कहीं भी आपने रेप्लिकेशंस किया वो रेप्लिकेशंस तो क्या हो गया, वो रॉन्ग हो गया।
वो रेप्लिकेशंस का तो कोई मतलब ही नहीं होगा कि वेयर is my data. वो डेटा क्या दिखाएगा, वो रॉन्ग दिखाएगा। आपको पता तो चल गया कि this is the replication, but this is not a guaranteed replication. तो इस तरह के जो रेप्लिकेशन फेल होते हैं उसको क्या बोलते हैं, नेटवर्क फेल्योर के कारण इस तरह के रेप्लिकेशंस होते हैं, ठीक है। तो जब कॉमन सिनेरियो देखोगे इस तरह के स्कीम्स को, तो लिखा है a common scheme for dealing with this problem is the only one possible is the primary copy scheme. उस कॉपी को चेंज करते रहो, ठीक है। तो जब भी ऐसी कोई रेप्लिकेटेड ऑब्जेक्ट की जो कॉपी होती है वो इस तरह से डिज़ाइन किया जाता है कि जितने भी रिमाइंडर हैं वो सारे के सारे सेकेंडरीज कॉपी में रहे, आपके पास प्राइमरी कॉपीज़ वो बचा रहे, ठीक है। तो इस तरह से जो डेटा, क्योंकि देखो कहीं ना कहीं ये क्या एक तरह का डेटाबेस है, तो जब डेटाबेस इस तरह से रहेगा तो कहीं ना कहीं जो हमारे पास एसिड प्रॉपर्टी है, एसिड रिक्वायरमेंट है किसी भी डेटाबेस की ट्रांजैक्शन करने के लिए, वो क्या रहना चाहिए, वो अपडेट होना चाहिए and must be synchronous replications. और जो रेप्लिकेशन होना चाहिए वो हमारा सिंक्रोनस रेप्लिकेशन होना चाहिए। तो इसी तरह से इसमें एक पॉइंट आता है that is called the atomic multicast, ठीक है। ये Atomic multicast का मतलब क्या हुआ कि ये डेटाबेस यूज हुआ और ये नेटवर्क का पार्ट हो गया मल्टीकास्ट। तो एटॉमिसिटी का मतलब कि जो भी हमारे पास डेटाबेस है वो कंसिस्टेंसी होना चाहिए, रेप्लिकेशन हो रहा तो डेटा हमारा मैनेज होना चाहिए। और मल्टीकास्ट मतलब through all in the server, जितने भी सर्वर पर हैं वो सारे सर्वर पे सेम ही डेटा होना चाहिए और एक ही टाइम पे सब जगह रेप्लिकेट होना चाहिए। तो that will go through the multicast. तो यहाँ दो वर्ड आया, Atomic और मल्टीकास्ट, ठीक है। तो Atomic multicast क्या बोलता है कि the atomic group multicast is implemented over the reliable group multicast protocol. Like reliable multicast, the atomic multicast protocol provides an interface for that members to multicast message to the group, ठीक है। And it delivers a sequence of events. जाहिर सी बात है जो हमारा इवेंट्स होना चाहिए वो किस तरह में होना चाहिए, वो एक ऑर्डर में होना चाहिए। To each member where each event is a each event is a group view और ए मैसेज। मतलब जितने भी इवेंट्स है वो तो या तो ग्रुप को व्यू होना चाहिए वो, या तो फिर वो सारे के सारे मैसेज को ऑर्डर में रेप्लिकेट होना चाहिए। तो this is all about the atomic multicast, ठीक है। तो जो इस पे जो प्रोटोकॉल्स होते हैं Atomic multicast का जो बिहेवियर होता है वो क्या शो कर रहा है कि what is the, देखो the atomic multicast protocol delivers the same sequence of events to each correct member that is not remove from the group. वो रिमूव, वो जो ग्रुप से वो रिमूव नहीं हुआ सकते, ठीक है। तो Atomic multicast एक तरह का प्रोटोकॉल्स हो गया जो similar to those सिस्टम, जैसे एमोबिया या आईरिसिस या एक सिस्टम है जो कि टॉलरेंट करता है दिस फेल्योर्स को, ठीक है। इस तरह के जो फेल्योर्स होंगे वो रेप्लिकेशंस के थ्रू वो फेलियर्स नहीं होंगे और उसको क्या करेगा, वो टॉलरेट करेगा। तो इन सिस्टम में ये जो डिजाइनेटेड मेंबर होते हैं हर ग्रुप का, वो कॉल्ड द सीक्वेंस, उसको सीक्वेंस बोलते हैं। That determine the order, उस ऑर्डर को डिटरमाइन करते हैं जिसमें Atomic मा, Atomic multicast और जितने भी व्यू होते हैं वो उसको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो this this all about the atomic multicast. अब Atomic multicast में दो चीज़ें हैं कि जो भी इस तरह से सीक्वेंशियल यूज़ करेगा कि हर बार सीक्वेंस को इंक्रीज करेगा, सीक्वेंशियल इंक्रीज होता चला जाएगा, इसका मतलब है कि आपकी जो मैसेजेस हैं वो क्या हो रहे हैं, वो इंक्रीज हो रहे हैं। और उस तरह के इंक्रीज जब मैसेज होंगे तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, FIFO, first in first out. जो भी पहले आया वो पहले ही उस मल्टीकास्ट, उस मैसेज को क्या करेगा, मल्टीकास्ट करेगा। कहाँ पर, अपने ग्रुप में, from the with the method. कुछ मेथड्स होंगे उसके, उसके थ्रू क्या करेगा, उसको क्रिएट करके और उसको अपडेट करेगा। तो अगर पहला स्टेप देखा जाए तो दिस, इस सारे जितने भी मेथड्स हैं, सारे भी रूल्स हैं, to handle a malicious members is to replications all FIFO multicast by FIFO reliable multicast using this protocol. तो ये सारे जो प्रोटोकॉल्स हैं वो किस तरह के यूज हो गए कि फॉर the atomicity को मेंटेन करने के लिए। और जितने भी सर्विसेज होते हैं जैसे डिनाइल ऑफ सर्विसेज हो गया, सीक्वेंशियल हो गया, ये सारे के सारे आपके यूज़ करेंगे किसमें, फॉर द रिलायबल मल्टीकास्ट करने के लिए कहाँ पे, सीक्वेंशियल को कहाँ पे, Atomic multicast में, ठीक है। तो this all about for your the atomic multicast, ठीक है। Okay, thank you.